बात करेंगे मार्केट में आखिर चल क्या रहा है, क्या इंपॉर्टेंट अपडेट्स आ रहे हैं और कहां कहां से आ रहे हैं, और कुछ अपडेट्स, कुछ इंडिकेशन, कुछ सिग्नल सब अभी हमने कॉइन को लेके डिस्कस किए थे, तो वैसा ही कुछ सिनेरियो दिख रहा है, वो भी डिस्कस करेंगे। तो बात करेंगे क्या अपडेट्स है मार्केट के अंदर, लेकिन शुरुआत bitcoin से। bitcoin के प्राइस आज फिर से 68-69,000 डॉलर के ऊपर हैं और bitcoin आपको पता है एक नया वीक शुरू हुआ है, थोड़ी स्टार्टिंग पंप से आ चुकी है, ठीक है, लेकिन थोड़ा सा आपको यहाँ पे वेट करना पड़ेगा। ये वीक बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? इससे अगला तो इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि मंथली क्लोजिंग का वीक होगा पहले का, और ये इंपॉर्टेंट इसीलिए है क्योंकि पहला अपडेट भी इसी से जुड़ा हुआ है, और इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि fomc की जो मीटिंग है वो आने वाली है 20 तारीख को रात को। डिसीजन आने वाला है fomc के इंटरेस्ट रेट का। जो भी डिसीजन आएगा सबसे पहले आपको कहाँ मिलेगा? हमारे टेलीग्राम पे मिलेगा। और डिसीजन बहुत मैटर करता है, fomc हो या cpi हो, ऐसे टाइम पे बहुत मैटर करता है, क्योंकि 3 महीने से cpi number थोड़ा थोड़ा क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। कम तो आया नहीं है, बढ़ के आया, चाहे थोड़ा ही आया हो लेकिन बढ़ रहा है। तो ऐसे में देखना पड़ेगा, ये सेकंड मीटिंग है इस साल की fomc की, क्या होता है इसके अंदर, ठीक है। तो पहला अपडेट है fomc meeting. Second update है Binance की तरफ से कुछ इन्वेस्टिगेशन किया जा रहा है, किसके ऊपर? बॉम्ब के ऊपर। बॉम्ब की अभी रिसेंटली लिस्टिंग हुई थी बहुत सारी एक्सचेंजेस पे और Binance ने भी इसको लिस्ट किया था। बॉम्ब की मैं बात करूं तो जिसको आप बुक ऑफ मीम बोल सकते हो, प्राइस 500% बढ़ गए थे। और मैंने आपको कहा था कि बड़े बड़े खिलाड़ियों ने अच्छा रिटर्न लिया इस कॉइन से, एक्सचेंजेस इंक्लूडिंग वेल्स, 60 गांठ है ना। और ये सिर्फ एक पहला कॉइन नहीं है, पहला केस नहीं है, बहुत सारे एक्सचेंजेस वेल्स के साथ मिलके कब लिस्ट करना है, कब खरीदना है, पहले ही खरीद लेती हैं, और ऐसे ही कुछ हुआ है। इन्वेस्टिगेशन किस तौर पे किया जा रहा है, अब ये नाम नाम का इन्वेस्टिगेशन भी हो सकता है कि एक वॉलेट ने यहाँ पे 12,000 सोलाना विड्रॉ किए Binance लिस्टिंग से पहले, क्या खरीदने के लिए? बॉम्ब खरीदने के लिए। 314 मिलियन बॉम्ब पहले ही खरीद लिए लिस्टिंग की अनाउंसमेंट से पहले, यानी कुछ टाइम पहले, और खरीद लिए। बस यहाँ पे इसी को लेके क्लैरिफिकेशन, और Binance का कहना है कि वो Binance के स्टाफ में से कोई भी नहीं था। अब ये चीज़ क्लियर आगे होगी या नहीं होगी ये सिर्फ Binance ही जानता है, ठीक है। तो थर्ड अपडेट है bitcoin को लेके। bitcoin का हैश रेट, bitcoin ने खुद तो नया ऑल टाइम हाई लगाया है $73,900 का, लेकिन bitcoin का हैश रेट भी रिकॉर्ड हाई के ऊपर चल रहा है। हैश रेट भी इस टाइम पे नया ऑल टाइम हाई लगा चुका है इस टाइम पे, ठीक है। तो ये नंबर्स भी bitcoin के सर्ज हो रहे हैं। फोर्थ अपडेट है मीना को लेके और कावा को लेके। मीना प्रोटोकॉल और Kava are now available on chain staking on crypto.com। तो crypto.com पे स्टेकिंग के लिए अवेलेबल हो चुके हैं मीना और कावा।
फिफ्थ अपडेट है यहाँ पे पॉलीहेड्रा को लेके। पॉलीहेड्रा का एयर ड्रॉप लेके आया था Binance और अब ये एक्सचेंजेस पे आना शुरू हो गया है। कुकॉइन ने अनाउंस कर दिया है, बायबिट ने कर दिया है। तो उम्मीद ये है कि जो Binance एयर ड्रॉप लेके आया है तो वो लिस्ट भी कर सकता है। तो उम्मीद ये है कि Binance के ऊपर नेक्स्ट कॉइन पॉलीहेड्रा भी आ सकता है और ETH5 भी आ रहा है। और इसके अलावा अगर हम लास्ट अपडेट की बात करें तो वो है AI category और मीम कैटेगरी को लेके, जो इस टाइम पे काफ़ी अच्छा खासा पंप कर रहे हैं पिछले एक साल से। मतलब कैटेगरी टाइम टाइम पे अच्छा परफॉर्मेंस दे रही है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स थे crypto से जुड़े। I hope इस वीडियो में आप समझ गए होंगे। बाकी जो अपडेट रहेंगे वो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। तो किसी भी crypto में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो रिसर्च करें, वो बहुत ज़रूरी है। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।